इस्राइल हमास युद्ध ने पूरे मिडलीस्ट को सुलगा कर रख दिया है जिसकी वज़ा से लाल सागर, बाबल मंडे, अरब सागर, हिंद महा सागर और स्ट्रेट अफ हर्मूस ये वो इलाके हैं जहांपर यमन का हूती लगातार, ड्रोन, मिसाइल और रॉकेट हमलों से अमेरिका और इस्राइली जहाजों को दहला रहा है दरसल इस पूरे समुदरी इलाके में अमेरिका और पश्चमी देशों के कई युद्ध पोत तैनात हैं जिन पर हूती ताबर तोड हमले कर रहा है हूती का कहना है कि वो इस इलाके से इसराइल और अमेरिका से जुड़े जहाजों को तब तक निकलने नहीं देगा जब तक की इसराइली सेना गाजा के भीतर युद्ध नहीं रोक देती है लेकिन हूती पर लगाम कसने के लिए अमेरिका और बिटेन ने यमन के भीतर हूती के सैने ठीकानों पर कई हमले भी किये हैं लेकिन हूती पर इन हमलों का तिल भर भी असर नहीं पड़ा है और यही वज़ा है कि वो आप डंके की चोट पर कह रहा है कि वो अपने हमलों का दाइरा बढ़ाने जा रहा है और इसी कड़ी में हूती ने दावा किया है कि उसने एडन की खाड़ी, हिंद महा सागर और अरब सागर में माल वहाग जहाजों पर मिसाइल और ड्रोन हमले किये हैं इन हमलों को लेकर हूती के प्रवक्ता ब्रिगेडिया जनरल याया सारी ने बयान भी दिया है उनका कहना है कि हूती ने एडन की खाड़ी में इसराइल से जुड़े दो जहाजों पर ड्रोन और बैलेस्टिक मेसाइल से हमला किया है याया सारी का दावा है कि उनका ये हमला एक दम सटीक रहा है हूती के मताबिक एडन की खाड़ी और अरब सागर में M.S.C. डीएगो और M.S.C. जीना पर हमला किया गया है इसके बाद अरब सागर में एक अन्य जहाज M.S.C. विटोरिया पर भी मिसाइल से दो बार हमला किया गया पहला हमला हिन्द महसागर में और दूसरा हमला अरब सागर में किया गया उन्स किया व Been A? le आर फिर… हमले 꽃 इंद की खंन ए आर लります में उन्स ऐ्रक बिंद हमले उन्सिर जीन में लूग, पिर आर फिर उन्सिर अर्बवर में की किया वजा हुए लगे पंद को स्वागर में वि में अदनिया माई हुटी के नेता अब्दूलमालिक अलहुती ने कहा है कि जो भी जहाज इसराइल या कब्जे वाले फिलिस्तीन तक सामान की सप्लाई लेकर जाएगा उस पर हमलाज जरूर होगा चाहे वो जहाज कहीं भी जा रहा हो मा अलवान इसरуйली अला रफच तेसमी पर मैंना को दानए जात्राइगी लालागा ऑलागा रिजा उनकल पजाएगा ले पिली एस ततज्ए को जहाजा था हुआती ले ले मिनाओ मिनाए फिली फिली जातश ले-ातो कुम्ति भाले हुआती लेले हिजित थाने चाहुआती तर सिल सुफनां दिल मौानिव फिलस्तिन मुष्टला लिसालफ लादू लिस्राइली लिसालिख लादू लिस्राइली फसा तट इत्खब जदेमा थे लिज्राइट फि ऐई मकान कजालिक तालगो आईदीना बड़ी बात यह है कि हूती ने जिन मालवाहत जहाजों पर ये हमले किये हैं उन में से MSC डिएगो पैनामा का जंडा लगाकर ओमान से जबूती जा रहा था जबकि MSC जीना श्री लंका से जबूती जा रहा था वही MSC विटोरिया पैनामा का जंडा लगाकर भारत की तरफ बढ़ रहा था हाला कि हूती के इन हमलों को लेकर अमेरिकी सेना सेंट कॉम ने अलग ही दावा किया है उसका कहना है कि जिन तीन ड्रोन और एंटी शिप बलेस्टिक मिसाइलों को हूती ने एडन की खाड़ी मे मार गिराया या फिर वो समुद्र में ही गिर गए थे आपको ये भी बता दे कि हालिया दिनों में हूती ने हिंद महासागर में अपने हमले बढ़ा दिये हैं और इसको लेकर हूती के नेता अब्दुल मलिकल हूती ने कहा था कि पिछले सात महीनों में 112 जहाजों पर हमले क इनमें वो जहाज भी शामिल है जो इसराइली बंदरगा की तरफ सामान लेकर जा रहे थे।